Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, जिसका नाम है chapter number 15 life processes in living organism. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 6 आपके लिए लेकर आ गए हैं। एंड आपको बता दें दोस्तों कि ये जो हमारा लेक्चर नंबर 6 है फाइनली हमारा आखिरी लेक्चर होने वाला है इस पर्टिकुलर चैप्टर का, यानी कि फाइनली हमारा जो चैप्टर नंबर 15 है जिसका नाम है life processes in living organism, ये आज हो जाएगा टोटली कंप्लीट। तो दोस्तों आखिरी टॉपिक रह गया है हमारे इस पर्टिकुलर चैप्टर का जिसका नाम है Chemical control. इसको भी हम देख लेते हैं एंड फिर हम लोग का ये चैप्टर जो है कंप्लीट कर देंगे। तो Chemical control नॉर्मली क्या होता है इसके बारे में डिस्कस करेंगे। जैसे कि आपको पता है दोस्तों कि हमारे पूरे बॉडी के अंदर, चाहे हम लोग एनिमल्स की बात करें, चाहे प्लांट्स की बात करें, चाहे हम ह्यूमन बींग्स की बात करें, जितने भी टाइप के लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके अंदर क्या होता है, बहुत सारे केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं। एंड ये जो केमिकल्स प्रेजेंट होते हैं इनका जो रोल होता है वो बहुत ही अलग अलग होता है। बहुत सारी चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए, बहुत सारी चीज़ को कोऑर्डिनेशन करवाने के लिए, यानी कि इन शॉर्ट अगर बात किया जाए कि हमारा जो बॉडी का कंट्रोल है और कोऑर्डिनेशन जो है वो सिर्फ और सिर्फ किसके वजह से हो पाता है, because of some chemical substance जो कि हमारे बॉडी में प्रेजेंट रहते हैं। एंड यही जो केमिकल सब्सटेंस प्रेजेंट रहते हैं दोस्तों, इसी को हम बोलते हैं हार्मोन्स। ठीक है, क्या बोलते हैं इसको? हार्मोन्स। और ये शायद आपने पहले भी सुना होगा, hormones is nothing but a type of chemicals जो लिक्विड फॉर्म में हमारे शरीर के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। अलग अलग हार्मोन्स रिलीज होते हैं हमारे बॉडी में और उसका जो फंक्शन होता है, जो काम होता है, वो भी अलग अलग होता है। और वेरियस टाइप्स ऑफ प्रोसेसेस जो हमारे शरीर के अंदर चलती है, ये सभी चीज जो है हार्मोन्स की वजह से ही पॉसिबल हो पाता है। ओके, और बात करेंगे हार्मोन्स के बारे में तो hormones are secreted by the endocrine glands, यानी कि जो हार्मोन्स होते हैं बेसिकली कहां से सिक्रेट होते हैं, निकलते कहां से, हमारे अंदर बहुत सारे ग्लैंड्स प्रेजेंट रहते हैं। और ग्लैंड्स में भी कौन से, एंडोक्राइन, यानी कि अंदर वाले जो ग्लैंड्स होते हैं, अंदर की तरफ प्रेजेंट होने वाले जो ग्लैंड्स होते हैं वो हार्मोन्स को सिक्रेट करते हैं। और ये जो ग्लैंड्स होते हैं इसको डक्टलेस डक्टलेस ग्लैंड्स भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनके पास कोई पाइपलाइन स्ट्रक्चर नहीं होता। जैसे कि आपके नर्व्स होते हैं कैसे पाइप से हो, वैसे ही ग्लैंड्स में से जो भी सिक्रीशन होगा, जो भी हार्मोन्स निकलेंगे, वो कोई भी पाइप के थ्रू नहीं निकलेंगे, ये ऑटोमेटिकली ग्लैंड्स में से डायरेक्टली निकलेंगे। इसके लिए इसको डक्टलेस ग्लैंड्स कहा जाता है। ठीक है, और ये जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स होते हैं ना, ये हर जगह प्रेजेंट होते हैं स्पेसिफिक लोकेशन पे। मतलब ऐसा नहीं कि कहीं पे भी आपको देखने मिल जाएंगे, ऐसा नहीं होता है। उनका एक पर्टिकुलर पोजीशन फिक्स होता है, एक स्पेसिफिक लोकेशन होता है, वो वहां पे ही प्रेजेंट रहते हैं हमारे बॉडी के अंदर। और उनका जो सिक्रीशन होता है वो हर एक बॉडी पार्ट्स तक पहुंचता है। और कौन पहुंचाने में हेल्प करता है, उसको पहुंचाने में हेल्प करता है ब्लड। ठीक है दोस्तों, तो ब्लड जो है उसको पहुंचाता है। जिस प्रकार हमारा ऑक्सीजन को ब्लड पहुंचाता है, न्यूट्रिएंट्स को पहुंचाता है, उसी प्रकार जो हार्मोन्स होते हैं वो भी हमारे खून में मिक्स हो जाते हैं जब ग्लैंड्स उसको रिलीज करते हैं। और खून क्या करता है, उसको अलग अलग बॉडी ऑर्गन्स तक पहुंचाने का काम करता है, जहां पे उसका रोल एंड फंक्शन करना होता है। तो ठीक है दोस्तों, और बात करेंगे जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो ग्लैंड्स होते हैं उनका अलग अलग पोजीशंस और स्पेसिफिक लोकेशन होता है। तो यहाँ पे एक डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन के थ्रू हम आपको यहाँ पे बताने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो हेड यानी कि ब्रेन में हाइपोथैलेमस हाइपोथैलेमस ग्लैंड होता है, पीनियल ग्लैंड होता है, पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, फिर थायराइड ग्लैंड होता है, हमारा पैराथायराइड ग्लैंड होता है, थाइमस होता है, ठीक है। फिर वही नीचे की तरफ बात करें एड्रिनल ग्लैंड्स होता है, ovary, testis, these are some gland जो मेल एंड फीमेल दोनों ही मैंने यहाँ पे बताने की कोशिश की है। This is female, this is male, तो दोनों में ही कुछ ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, कुछ ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं और उनका फंक्शन भी अलग अलग होता है। एंड कौन सा ग्लैंड क्या क्या फंक्शन है वो आपको मैं एक चार्ट के माध्यम से बताने की कोशिश करूंगा, तो आप ध्यान से देखिएगा वो चीज। And it is very important, ये बहुत जरूरी होता है हमारे लिए कि जो हार्मोन्स जो भी सिक्रीट करता है ना वो एक पर्टिकुलर रिक्वायर क्वांटिटी में सिक्रीट हो, क्योंकि हर एक का काम जैसे मैंने बोला हार्मोन्स का क्या है अलग अलग है। तो ये जब भी एक रिक्वायर क्वांटिटी में क्या होंगे सिक्रीट होंगे, बाहर निकलेंगे, तो एक स्पेशल मैकेनिज्म होती है जो कि इनको कंट्रोल करती है कि उनकी क्वांटिटी कैसी है और जो टाइमिंग है हार्मोन सिक्रीशन का उसके हिसाब से हो सके। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये आपको समझ में आ गया होगा। अब बात कर लेते हैं कौन से कौन से हार्मोन्स कहां प्रेजेंट होते हैं, हार्मोन्स कौन से निकलते हैं और फंक्शन क्या होता है। तो जैसे कि बात करें हाइपोथैलेमस ग्लैंड, तो हाइपोथैलेमस ग्लैंड की अगर मैं बात करूं तो ये कहां प्रेजेंट होता है, हमारे फोर ब्रेन के अंदर, यानी कि हमारा जो दिमाग होता है आगे की तरफ का, फोर ब्रेन मतलब आगे की तरफ का जो दिमाग होता है वहां पर प्रेजेंट होता है। और उसमें से जो हार्मोन निकलता है उसका नाम है दोस्तों hormones which control the activity of pituitary gland, यानी कि हार्मोन्स जो है क्या करता है वो पिट्यूटरी ग्लैंड के फंक्शन क्या करता है, कंट्रोल करता है। फंक्शन भी वही है, that is control the pituitary gland. तो ये पिट्यूटरी ग्लैंड क्या होता है एग्जैक्टली वो भी समझ लेते हैं। तो पिट्यूटरी ग्लैंड जो होता है हमारे ब्रेन के बेस की तरफ प्रेजेंट होता है और उसमें बहुत सारे फंक्शंस होते हैं। जैसे कि सबसे पहला फंक्शन ये है हार्मोन्स का, ग्रोथ हार्मोन क्या करता है, स्टिमुलेट करता है ग्रोथ ऑफ द बोन. हमारे शरीर में जो हड्डियां होती है उसको ग्रो करवाने के लिए, हमारे शरीर को ग्रो करवाने के लिए, इन शॉर्ट हाइट बढ़ाने के लिए, ठीक है, ग्रोथ हार्मोन्स जरूरी होता है। फिर एक और हार्मोन है जो इसमें से ही सिक्रीट होता है जिसका नाम है प्रोलैक्टिन। तो प्रोलैक्टिन क्या करता है, स्टिमुलेट्स द मिल्क प्रोडक्शन. जैसे कि फीमेल में आपने देखा होगा ब्रेस्ट में से मिल्क बाहर आता है, ठीक है ना, वाइल लैक्टेटिंग, जब भी वो लाइक माँ बनने वाली होती है तब उसमें से जो दूध है वो बाहर आता है। तो ये प्रोलैक्टिन हार्मोन्स जो होता है वो फीमेल्स में प्रेजेंट होता है ताकि मिल्क जो है प्रोडक्शन हो सके। फिर एक है हार्मोन जिसका नाम है एफ एस एच, यानी कि फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये क्या करता है, controls the growth of gonads. Gonads मतलब क्या होता है, जिसमें से आपके स्पर्म्स बाहर आते हैं, मेल का गैमेट होता है वहां से वो बाहर आता है। फिर एक होता है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन जो कि मेंस्ट्रुअल साइकिल जो फीमेल्स में होते हैं ना, मेंस्ट्रुअल साइकिल और ओव्यूलेशन जिसको हम लोग बोलते हैं, उसको कंट्रोल करता है। फिर एक होता है ऑक्सीटोसिन, वो कंट्रोल क्या करता है, यूटेरस को कॉन्ट्रैक्ट करता है पार्टुरेशन के दौरान, यानी कि जब बच्चा जन्म लेता है वो टाइम पे, माँ जब डिलीवरी देती है वो टाइम पे यूटेरस जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा फैल जाता है, तो उसको कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है। और एक और हार्मोन है जिसका नाम है एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन, जो कि आपके वाटर लेवल जो हमारे शरीर में होता है उसको रेगुलेट करता है, पानी का लेवल मेंटेन करने के लिए हेल्प करता है। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं और भी बहुत सारे हार्मोन्स जो हमें पढ़ना है यहाँ पे।
नेक्स्ट हार्मोन है thyroid hormone, sorry thyroid gland. तो थायराइड ग्लैंड कहाँ पे प्रेजेंट रहता है? ये हमारे ट्रेकिया के आसपास, हमारा जो गर्दन होता है ना, नेक रीजन, वहाँ पे प्रेजेंट होता है। और इसमें से दो हार्मोन निकलते हैं, एक का नाम है थायरोक्सिन, दूसरा का नाम है कैल्सिटोसिन। थायरोक्सिन कंट्रोल करता है हमारे ग्रोथ एंड मेटाबॉलिक एक्टिविटी, जो भी हमारा हाइट बढ़ता है, ग्रोथ होता है, या फिर अंदर जो भी एक्टिविटीज होते हैं हमारे शरीर के अंदर ऑर्गन्स जो होते हैं उसको मेंटेन करता है, कंट्रोल करता है। और साथ ही में जो कैल्सिटोसिन है वो कंट्रोल करता है कैल्शियम मेटाबॉलिज्म को और कैल्शियम लेवल जो हमारे ब्लड में होता है उसको मेंटेन करने का काम करता है। फिर नेक्स्ट टाइप का जो ग्लैंड है वो है पैराथायरॉयड ग्लैंड। तो पैराथायरॉयड ग्लैंड जो है वो चार ग्लैंड्स होते हैं जो कि थायराइड ग्लैंड के पीछे होते हैं। पैराथ्रो हार्मोन ये जो है वो निकलता है उसमें से और ये कंट्रोल करता है हमारा कैल्शियम और फॉस्फोरस का लेवल। फिर बात करें नेक्स्ट है पैनक्रियास। तो पैनक्रियास हमारे स्टमक के लाइक पीछे की तरफ सिचुएटेड होता है और इसमें टाइप चार टाइप के सेल्स होते हैं, alpha cell, beta, delta and PP cells, ठीक है। अल्फा सेल्स ग्लूकाजन निकालता है, बीटा सेल इंसुलिन निकालता है, डेल्टा सेल सोमैटोस्टोपिन निकालता है और पीपी सेल्स जो है पैनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड। ये सभी आपको लर्न करने की जरूरत है दोस्तों। हम कितना भी आपको सिखा ले, लेकिन आपको जब तक ये चीज़ याद नहीं होगा, बाय हार्ट नहीं होगा, तब तक आप इसको लिख नहीं पाओगे एग्जाम में। तो इसको बाय हार्ट जरूर से कर लेना दोस्तों, आपके सिलेबस में आपको ये पूरा मिल जाएगा, यहाँ से भी आप नोट्स बना सकते हो। क्या करता है ये? Stimulates liver to convert glycogen into glucose, यानी कि जो शरीर में ग्लाइकोजन होता है, जो हम खाने से ग्लाइकोजन मिलता है, उसको ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है लीवर की हेल्प से। फिर ये क्या करता है? लीवर की हेल्प से कन्वर्ट करता है ब्लड ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में, जैसे हमने बताया। फिर शुगर लेवल जो इंसुलिन होता है इसको मेंटेन करता है, इंटेस्टाइन का जो मूवमेंट है इसको कंट्रोल करता है और पैनक्रियाटिक जूस को मेंटेन करता है। ये सभी इनका काम है। एड्रिनल ग्लैंड की बात करें, ये हमारे किडनी के आसपास प्रेजेंट रहता है और इसमें से एड्रीनालाइन और नॉन एड्रीनालाइन हार्मोन जो है निकलता है, जो कि आपका बिहेवियर, इमोशंस जो आता है आपके अंदर, हंसना, रोना, गाना, जो भी है आपके अंदर जो इमोशंस है वो ये वाले हार्मोन्स कंट्रोल करते हैं। और हार्ट बीट और कंडक्टिंग टिश्यूज जो है ये भी मेंटेन होते हैं। और एक और है कॉर्टिकोस्टेरॉइड, जो कि आपके सोडियम और पोटेशियम लेवल को मेंटेन करता है। फिर ओवरी की बात करें, वीमेन में प्रेजेंट होता है सिर्फ और सिर्फ यूटेरस में, उसके अंदर से हार्मोन जो निकलता है उसका नाम है ईस्ट्रोजन, और ये एंडोमेट्रियम जो होता है उसमें उसका ग्रोथ करवाता है। सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स जो होता है वीमेन के अंदर, एक मैन में और एक फीमेल में क्या फर्क होता है? सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स का फर्क होता है। तो सेक्सुअल कैरेक्टर्स जो फीमेल में होते हैं वो मेन में नहीं होते, तो वो हेल्प करता है ग्रो करने के लिए। फिर वीमेन अगर प्रेग्नेंट होती है तो प्रेगनेंसी को मेंटेन करने के लिए प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन जो है वो हेल्प करता है। फिर टेस्टिस की बात करें, वो स्क्रोटन में होता है, ठीक है ना, वो सिर्फ मेल में प्रेजेंट होता है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन निकलता है और ये हमारे में सेकेंडुअल सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर जो होता है मेल में, कि दाढ़ी आना, बियर्ड आना, मुस्टैच आना, आवाज़ मोटा होना, ये सभी चीज़ मेन में होता है, तो उसको कंट्रोल कौन करता है? टेस्टोस्टेरोन करता है। एंड लास्ट में थाइमस ग्लैंड जो है हमारे थोरेसिक केज, हार्ट के आसपास प्रेजेंट रहता है, थाइमसोस थाइमोसिन नाम का हार्मोन निकलता है और ये कंट्रोल करता है cell wall which rises to immunity, हमारा इम्यून बढ़ाने में हेल्प करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाने में। क्लियर दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी चीज़ आपको समझ में आ गया होगा। तो यही थे हमारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्लैंड्स और इनके हार्मोन्स और इनका फंक्शन और कहाँ लोकेटेड है, ये सभी चीज़ हमने एक्सप्लेन कर दिया। तो यहाँ पे जो हमारा टॉपिक है Chemical control का एंड ग्लैंड्स के बारे में और हार्मोन्स के बारे में यहाँ पे हमारा खत्म होता है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सभी चीज़ कंट्रोल जो भी चीज़ था आपको समझ में आ गया होगा। तो thank you so much for watching our this video. खत्म होता है यहाँ पे हमारा ये टॉपिक एंड साथ ही में ये जो चैप्टर हमारा काफी दिनों से चल रहा था chapter number 15 life processes in living organism, ये होता है फाइनली कंप्लीट। तो उम्मीद करता हूं कि हर एक चीज हमने जो इस चैप्टर में सिखाया आपको, आपको क्लियर हो गया होगा। तो आपको बस कमेंट करके बताना है हमें कि आपको हमारा ये जो चैप्टर है और साथ में ये वीडियो जो है कैसा लगा है। प्लीज हमें कमेंट करके अपनी राय और सजेशन जरूर से बताना है। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा है, अच्छा लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.